नमस्कार दोस्तों, मैं UmeshSharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में बताने वाला हूं कल के दिन के कुछ ऐसे बेहतरीन stock, अगर उसमें आप ट्रेड करेंगे आपका मुनाफा जरूर बनेगा। और साथ साथ दोस्तों हमारा जो भी रिकमेंडेशन होगी वो होगी बेस्ड ऑन technical analysis और टेक्निकल चार्ट पे जो पैटर्न बने हैं उसके अकॉर्डिंगली ही मैं आपको बाय सेल बताऊंगा। तो वीडियो काफी एजुकेशनल है, शुरू से लेके आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बट वीडियो स्टार्ट होने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा टिकर टेप के बारे में। जैसे आप देख रहे हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, टिकर टेप का मेरे पास प्रो मेंबरशिप है और यहीं पे मैं जो भी stock रिलेटेड जो मेरे डिसीजन होते हैं वो मैं यहाँ पे लेता हूँ। तो बट बेस्ट टूल के बारे में बताना चाहता हूँ, जो बहुत बेस्ट टूल है, जो मैं जिसको ज़्यादा, जो मुझे ज़्यादा पसंद है वो मैं बताना चाहता हूँ, वो है स्क्रीनर। आप जाएंगे टिकर टेप पे, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, स्क्रीनर आपको दिख जाएगा। स्क्रीनर पे जाएंगे तो आज मैं स्क्रीनर के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। तो मैं अभी क्या करता हूँ, यहाँ पे आपको समझाना चाहूँगा। तो देखिए स्क्रीनर के ऑप्शन पे अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे stocks हैं जो आपको दिखाई देंगे। अब stocks अगर आपको दिखाई देंगे, बट आप क्या कर सकते हैं, सेक्टर वाइज सेक्टर में जाएंगे तो वहां पे आप अलग अलग सेक्टर के stock चुन सकते हैं। एग्जांपल के तो आपको फाइनेंशियल सेक्टर के ही stocks देखने हैं, वो यहां से आप फाइंड कर सकते हैं। स्क्रीनर का मतलब होता है बेसिकली एक तरीके से फिल्टर या कोई फाइंड करना, यानी कि आपको आसानी हो जाती है किसी stock के सिलेक्शन में। तो फाइनेंशियल सेक्टर के stocks ले सकते हैं, हेल्थ केयर के लेने हैं तो हेल्थ केयर के stocks आपको मिल जाते हैं। इसी तरीके से अगर आप चाहे रियल एस्टेट के stocks चुनना तो वो भी इजीली आपको फाइंड हो जाते हैं कि stocks आपको पता चल जाएंगे कि एक्चुअल में रियल एस्टेट में कौन कितने stocks हैं। दूसरा दोस्तों आपको सबसे बेस्ट है वो मा-, मार्केट कैप का है। अगर आपको देखना है कि मार्केट कैप अपने हिसाब से देखनी है तो आप स्मॉल कैप के stock चुन सकते हैं, मिड कैप के चुन सकते हैं और लार्ज कैप के चुन सकते हैं। स्मॉल कैप को आपको पता है कि इसकी में एक रेंज होती है, मिड कैप में और लार्ज कैप में भी एक बेसिकली क्या होता है, प्राइस बैंड होता है, उसके हिसाब से ही stocks के होते हैं वो इस कैप में डाल दिए जाते हैं। अब एक चीज है जो बहुत बेस्ट टूल है जो मैं आपको बताना चाहूँ वो ये है, एग्जांपल के तौर पर लार्ज कैप के stock ढूंढ रहे हैं। अब आपको पता है लार्ज कैप में Reliance, Tata consultancy, HDFC bank, ये सब लार्ज कैप में है। बट अगर कोई लार्ज कैप का stock अगर आप ढूंढ रहे हैं वो भी कम रेंज में, तो यहाँ पे मैं देखता हूँ क्लोजिंग प्राइस। यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, प्राइस सेलेक्ट कर सकते हैं। सौ दस रुपए से लेके आप हंड्रेड रुपीज तक के आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक फिल्टर लगा सकते हैं। अभी लार्ज कैप में एक stock मुझे मिल गया जो कि आईडीबीआई बैंक है, जो लार्ज कैप में है और इसकी कीमत जो चल रही है करंट रेट क्लोजिंग प्राइस वो इक्यावन रुपए पचास पैसे है। तो यहां से आपको पता चल जाएगा कि लार्ज कैप में होने के बावजूद भी कुछ ऐसे stock है जो सौ रुपए से कम की कीमत में आपको मिल रहे हैं। अब ऐसे ही आप टू हंड्रेड डालेंगे तो यहाँ पे और ऑप्शंस मिल जाएंगे, आपको सात stocks मिल जाएंगे, जैसे ओएनजीसी मिल गया आपको, साथ साथ एनटीपीसी, और अगर आप देखेंगे जोमैटो, कोल इंडिया, गेल, बहुत सारे stocks आपको मिल जाते हैं। इसी तरीके से आप रेंज बढ़ाते जाते हैं तो ऐसे ही stocks आपको मिल जाएंगे। और एक और फीचर मेरे को बहुत अच्छा लगता है वो है पी रेशियो का। पी रेशियो अगर आप देखेंगे तो उसमें भी आप क्या कर सकते हैं, अपने हिसाब से यहाँ पे क्या कर सकते हैं, चेंजेस इसमें कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा फीचर है, मुझे काफी पसंद है और इसी हिसाब से आप क्या कर सकते हैं, अपनी एनालिसिस भी कर सकते हैं। साथ साथ कहना चाहूंगा टिकर टेप का एक प्रो सब्सक्रिप्शन लेने पे ईयर एंड ऑफर चल रहा है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उससे अगर आप रजिस्टर करेंगे तो 21% तक का आपको ऑफ मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने दोस्तों आपको Tickertape के बारे में बताया और आप भी चाहे तो Tickertape के थ्रू आप अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब हम वापस से जाते हैं और आपको बताएंगे। पहले मैं लेके जाऊंगा दोस्तों आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल पे हमने एक stock कल आपको रिकमेंड करा था, शायद आप उसे भूल चुके हैं, बट याद दिलाना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। वो है हिंदुस्तान जिंक का। हिंदुस्तान जिंक में कल एक पैटर्न बना था और इसको बोलते हैं डबल टॉप पैटर्न, और 368 पे बोला था पोजीशन शॉर्ट कर सकते हैं। अगर मैं इसका दोस्तों आपको चार्ट दिखाऊं और आप ये चार्ट अगर देख पा रहे हैं तो चार्ट पे देखिएगा दोस्तों, आज हिंदुस्तान जिंक का जो प्राइस चल रहा है, जो रेट इसका चल रहा है, वो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, वो चल रहा है, यहाँ पे दिखाऊंगा दोस्तों मैं तीन सौ अड़तीस रुपये का। यहाँ पे बना हुआ पैटर्न था और बहुत बड़ी बिकवाली आज देखने को मिली। तो मैं यही कहने की कोशिश करता हूँ कि जो चार्ट होता है वो सब कुछ बोलता है। प्राइस को फील करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। प्राइस की एक भाषा होती है, वो आपको समझनी आनी चाहिए, बट वो तब समझेंगे जब आपको technical analysis आता होगा। तो हमने दोस्तों यहाँ पे सेल कराया था आपको कि डबल टॉप था, फिर ट्रिपल टॉप भी बना और उसके बाद एक बिकवाली देखने को मिली। और ये जो stock है, ये मैंने इसका चार्ट मैंने कल की वीडियो में भी आपको बताया था, बताया था कि बड़ी बिकवाली देखने को मिल सकती है, क्योंकि टॉप पे मार्केट चल रहा था और नीचे क्या था कि नीचे लो वॉल्यूम्स थे। अब फिलहाल मैं क्या करता हूं, अब मैं आपको कुछ stock रिकमेंड करना चाहूँगा, उसके अकॉर्डिंगली आप ट्रेड बना सकते हैं। बट यहाँ पे मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर आप भी चाहें तो हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, Chart Analysis के नाम से लिख सकते हैं टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ पे जाके चेक करेगा, 43,000 के आसपास मेंबर है, इसको जाके जल्दी से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि पहले तो मैं आपको दिखाऊंगा निफ्टी का चार्ट कि निफ्टी अभी फिलहाल क्या लग रहा है, क्या हमें निफ्टी में ट्रेड बनाना चाहिए, क्या खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि अभी बड़ा कंफ्यूजिंग जोन है, अभी कुछ पिक्चर क्लियर नहीं है। आज भी मैंने ज़्यादा रिकमेंडेशन नहीं दी थी एशियन पेंट और यूपीएल ही आपको बताया था। रीज़न उसका सबसे बड़ा ये था कोई पैटर्न नहीं था, बिना पैटर्न के जबरदस्ती का ट्रेड करना बेकार है, व्यर्थ है। तो यहाँ पे देखेंगे और निफ्टी में अगर हम देखते हैं तो निफ्टी अभी चल रहा है सत्रह हज़ार तीन सौ चौबीस रुपये के आसपास का रेट। तो क्या हमें यहाँ पे बाइंग करनी चाहिए या फिर हमें दोस्तों अवॉइड करनी चाहिए? एक लेवल है वो मैं आपको देना चाहूँगा, वो क्या लेवल है जो मुझे लग रहा है, जो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से लग रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे कि निफ्टी का रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है, वो है कुछ बनता है सत्रह हजार पाँच सौ रुपये के आसपास। मैं यहाँ लिख देता हूँ सत्रह पाँच सौ के आसपास का क्या है, इसका एक रेजिस्टेंस लेवल है, किसका, निफ्टी का। मैं निफ्टी का चार्ट ही आपको दिखा रहा हूँ। तो निफ्टी का एक रेजिस्टेंस लेवल है और मुझे जो ऐसा लग रहा है फिलहाल अभी सत्रह तीन सौ चौबीस के आसपास काम करा रहा है, बट जब ये निकल के सत्रह हजार पाँच सौ का लेवल ब्रेक करता है बड़ी बड़ी बुलिश कैंडल के साथ, मारुबोज़ू कैंडल के साथ, तो वहां पे दोस्तों बाइंग इसमें बनती है। तो काफी ऐसे लोग हैं जो अभी इस रेट पे कोई कॉल भी खरीद रहा है, कोई पुट भी खरीद रहा है, तो कहना चाहूँगा इस प्राइस में कॉल पुट खरीदना मेरे हिसाब से तो बहुत बड़ी बेवकूफ़ी रहेगी। रीज़न क्या है, पिक्चर क्लियर नहीं है, आप सट्टा मार रहे हैं इसका मतलब यह है, क्योंकि किसी भी टाइम फ्रेम में कोई भी पैटर्न नहीं है। हाँ, अब अगर आप एक दो मिनट पाँच मिनट का चार्ट लगाएंगे तो कुछ ना कुछ देखने को मिल जाएगा, बट दोस्तों वो एक तरीके का शोर होता है, शोर में कभी भी कोई काम नहीं करना चाहिए। मैं कह रहा हूँ कि आपको थर्टी मिनट या अवरली चार्ट पे काम करें, मुझे कोई भी पैटर्न इसमें अभी फिलहाल दिखाई नहीं दे रहा है। तो कहना चाहूँगा कि अभी फिलहाल इसका ना कोई सपोर्ट है ना कोई रेजिस्टेंस है। हाँ, हो सकता है कि एक छोटा सा गैप है, एक बार मार्केट हो सकता है गैप फिल करने आ जाए, बट ऐसा भी कोई खास जरूरी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे गैप हैं जो फिल नहीं हुए हैं, तो जरूरी नहीं है कि ये फिल करने नीचे आएगा। बट फिर भी कहना चाहूँगा कि सत्रह पाँच सौ के ऊपर इसमें आप बाइंग कर सकते हैं और नीचे इसका कोई भी लेवल नहीं है, कोई भी सपोर्ट नहीं है। सपोर्ट बहुत फिर बहुत ज़्यादा नीचे हो जाएगा, वही सोलह हज़ार सात सौ पचास रुपये के आसपास का सपोर्ट है, इसके अलावा कोई भी इसका सपोर्ट नहीं है। तो फिलहाल कहना चाहूँगा कि निफ्टी में या फिर बैंक निफ्टी में भी अभी ट्रेड करना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी रहेगी। लेवल के अकॉर्डिंगली काम करेंगे तो पैसा बनाएंगे, नहीं तो बेटर ऑप्शन है कि आप स्टॉक में काम करिए। जैसे कि मैंने आज एशियन पेंट का बताया था, यूपीएल का बताया था, उसमें भी आप कल के दिन ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो अभी खरीदारी का मौका अभी नहीं है। कल के दिन के कुछ ऐसे स्टॉक बताना चाहूँगा जिसमें आप ट्रेड कर सकते हैं। तो पहला जो मैं क्या करूँगा, अपना प्राइवेट टेलीग्राम चैनल आपको दिखाना चाहूँगा। प्राइवेट टेलीग्राम चैनल पर दोस्तों अगर आप देखेंगे तो कुछ रिकमेंडेशन होती है। पहले तो प्राइवेट टेलीग्राम चैनल होता क्या है उसके बारे में बात करूंगा। प्राइवेट टेलीग्राम चैनल में मैं अपने कोर्स के स्टूडेंट्स को ऐड करता हूं, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मैसेजेस करता हूं। जैसे आपने देखा मेरा Chart Analysis का जो पब्लिक चैनल है उसमें हमने कम मैसेजेस करे थे, बट हम प्राइवेट टेलीग्राम चैनल पर ज़्यादा मैसेजेस करते हैं, ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, बट ये हमने कोर्स के स्टूडेंट्स को ही प्रोवाइड करते हैं। तो आज एक मैसेज करा था और ये स्टूडेंट का ही मैसेज था, स्टूडेंट का मैसेज था। तो यहाँ पे देखेंगे लुपिन में एक पैटर्न बना था, इधर देखेंगे, मैं इसको इस क्या करता हूँ, सीरे को थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है दोस्तों। यहाँ पे देखेंगे लुपिन में पैटर्न बना, इसको बोलते हैं मॉर्निंग स्टार पैटर्न, और 884 पे रिकमेंड कर दिया था कि आप पोजीशन क्या कर सकते हैं इसमें अपनी बाइंग में बना सकते हैं। और थोड़ी देर बाद क्या हुआ, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यूपीएल में हुआ एक बहुत बड़ा ब्लास्ट, ब्लास्ट कहेंगे या कुछ भी कह सकते हैं इसे आप। तो यहाँ पे देखेंगे 884 पे बोला था बाइंग करने के लिए, और उसके बाद अगर मैं इसका क्या करता हूँ, यहाँ पे डेली चार्ट आपको दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे हमने रिकमेंड करा था 884 पे, और उसके बाद दोस्तों उसमें जो हाई बना 970 के आसपास का इसमें हाई देखने को मिला था। एग्जैक्टली मैं आपको बता देता हूँ कि क्या इसका हाई था, और यहाँ पे देखेंगे तो 973 के आसपास का हाई था, 972.40 का हाई। तो 884 से दोस्तों एकदम से तेज हुआ और काफ़ी लोगों ने आज पैसा बनाया लुपिन में। लुपिन इतना बढ़िया पैटर्न दोस्तों बना था और हाथ में आया नहीं, एकदम से ही तेज हो गया। और अगर आप ये कह रहे हैं कि किसी ने काम नहीं करा तो मैं कहूँगा कुछ स्टूडेंट्स के मैं स्क्रीनशॉट मैंने शेयर भी करे थे, और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लुपिन में जो पैटर्न बना था उसके बाद ये देखेंगे तो एक स्टूडेंट ने आज पैसा बनाया है। अगर मैं दिखाऊं तो यहाँ पे देखेंगे 44,000 के आसपास पैसा बनाया उन्होंने, 44,327 का प्रॉफिट था उनका लुपिन में।
ठीक है, और ये पैसा बनाया है उन्होंने। और अगर आप देखेंगे तो ये एक बड़ा अमाउंट होता है दोस्तों, वो उन्होंने कमाया है। साथ साथ अगर मैं बात करूं, एक और स्टूडेंट है जिन्होंने उन्होंने स्क्रीनशॉट अपना भेजा था, तो उनका भी अच्छा खासा पैसा इसमें बना था। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी उन्नीस हज़ार नौ सौ बत्तीस रुपये का किसी स्टूडेंट ने पैसा बनाया है। तो मैं इसलिए कहता हूँ प्राइवेट टेलीग्राम चैनल बहुत ज़्यादा जरूरी है। मैं अपने कोर्स के स्टूडेंट्स को ऐड करता हूँ, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा रिकमेंडेशन आपको मिलती है। तो ये प्राइवेट टेलीग्राम चैनल क्या करता है, एक तरीके से स्कैनर का काम करता है। अब बात करेंगे दोस्तों कि कौन से कौन से stock है जिसमें पैटर्न बन रहा है। तो यहाँ पे देखेंगे आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में अगर आप देखेंगे तो बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे मैं आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चार्ट ओपन करता हूँ। तो यहाँ पे देखेंगे इस जगह पे, तो ये देखिएगा मैं क्या करता हूँ, इसका फोर आवरली चार्ट आपके सामने पेश करता हूँ। तो ये देखेंगे दोस्तों, ये एक बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न है। ये जो stock मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ ये कल के दिन अपनी रडार में रख सकते हैं, कल के दिन stock में ट्रेड बना सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा अभी कोई खास पैटर्न देखने को नहीं मिले हैं। तो यहाँ पे बुलिश एंगल्फिंग आपको दिखाई दे रहा है, तो बुलिश एंगल्फिंग है। और यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, कल जैसे ही 576 के ऊपर जाता है, 577 के ऊपर जाता है, तो आप क्या कर सकते हैं, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में अपनी बाइंग पोजीशन बना सकते हैं। दूसरा रीजन ये भी है कि इसमें डबल बॉटम भी बना हुआ है, पॉजिटिव डाइवर्जेंस भी है। तो कल ये बहुत अच्छा stock है, इसमें आप 577 के ऊपर बाइंग पोजीशन बना सकते हैं। बट कहना चाहूँगा हमारा जो चैनल है वो एक एजुकेशनल चैनल है। अगर हमारे बताए गए किसी stock के इंडेक्स में कोई ट्रेड बनाते हैं तो रिस्क आपका अपना है। तो ट्रेड लेने से पहले फाइनेंशियल एडवाइजर से उसकी सलाह जरूर ले लीजिएगा। तो ये stock बहुत अच्छा है जो मुझे लगता है कल के दिन आप इसमें खरीदारी कर सकते हैं। दूसरा अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो मैं फिर से अपने प्राइवेट टेलीग्राम चैनल पे जाता हूँ और यहाँ पे अगर हम चेक करेंगे तो ये देखेंगे रैलीज में भी वीकली में हैमर बना हुआ है। तो रैलीज का stock भी अगर हम देखते हैं तो ये देखिएगा, अब ऐसे ऐसे stock हैं दोस्तों, हो सकता है कई stocks का आपने नाम भी नहीं सुना होगा, बट दोस्तों आपको नाम से क्या मतलब है, आपको मतलब है सिर्फ और सिर्फ पैसे से, आपको सिर्फ और सिर्फ उसका डिजिट दिखना चाहिए। क्योंकि अगर आपको मैं बताऊं तो आर्बिट्राजर्स होते हैं, उनको भी stock से मतलब नहीं होता, उनको मतलब होता है लास्ट के कुछ डिजिट से। उनको पता होना चाहिए कि मैं इस, इस प्राइस पे काम करूंगा तो प्राइस में मुझे, अगर इस प्राइस को मैंने खरीदा और ये प्राइस बढ़ा तो मुझे प्रॉफिट होगा, इस प्राइस को मैंने बेचा ये प्राइस गिरा तो मुझे मुझे उसमें भी प्रॉफिट होगा। तो कंपनी से मतलब नहीं, आपको सिर्फ और सिर्फ प्राइस से होता है, भाव से होता है। गुजराती में कहावत है ना, भाव भगवान छे, तो यहाँ भी भाव ही भगवान है। तो भाव को आपको समझना है, पढ़ना है, कंपनी के नाम से आपको मतलब नहीं है। तो वही मैं कह रहा हूं दोस्तों कि आप क्या करेंगे, इसमें देखेंगे तो वीकली में भी यहाँ पे एक पैटर्न बना है जिसको बोलते हैं हैमर। तो ये एक बहुत अच्छा stock है, इसको भी आप अपनी रडार में रख सकते हैं, इसमें भी आपको बड़ी तेजी देखने को मिल सकती है। जैसे मैंने आइडिया बताया था, बहुत सारे stock रिकमेंड करे थे, तो इसी तरीके से ये stock भी अच्छा है, इसमें भी बाय पोजीशन आप बना सकते हैं। और ये जो पोजीशन है दोस्तों बहुत अच्छी पोजीशन है, इसको आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए भी रख सकते हैं। ऐसी बहुत सारी रिकमेंडेशन हम अपने टेलीग्राम चैनल पे पेश करते रहते हैं, भेजते रहते हैं, जिससे लर्निंग के साथ साथ अर्निंग भी होती है। और ये जो प्राइवेट टेलीग्राम चैनल है ये एक तरीके से स्कैनर का काम करता है, जैसे लुपिन का मैसेज आया, ऐसे ही महाराजा बैटरी का भी हर तरीके के मैसेजेस आते हैं और आपका, आपको जब हम कोर्स प्रोवाइड करते हैं तो कोर्स के आप पढ़ के समझ के आप ट्रेड कर सकते हैं, तो लर्निंग के साथ अर्निंग होती रहती है। तो इसलिए मैं कहता हूं दोस्तों, अगर आप भी इस तरीके का technical analysis सीखना चाहे तो आप क्या कर सकते हैं, आप जाइए हमारी वेबसाइट पे, वेबसाइट है www.chartanalysis.co.in, वहाँ पे जाइए, वहाँ पे जाके आप हमारा ऑनलाइन का कोर्स परचेज कर सकते हैं, जिसकी फीस की अगर मैं बात करूँ, ये technical analysis का कोर्स है, इसमें candlestick pattern, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई साइकोलॉजी सिखाया जाता है। फीस इसकी है आठ हज़ार रुपये, ठीक है। और दूसरा कहना चाहूँगा ट्वेंटी एट वीडियोज़ हैं इसमें, और इसमें कहना चाहूँगा इसमें आपको प्राइवेट टेलीग्राम चैनल मिलेगा, संडे के वेबिनार्स मिलेगा, हर संडे वेबिनार्स करते हैं। साथ साथ कोई डाउट है, कोई क्वेरी मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं। वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी। और साथ साथ आपको कहना चाहूँगा कि साल में एक बार हम मीटअप भी करते हैं। नेक्स्ट मीटअप में मैं जल्दी प्लान कर रहा हूँ और आप लोगों के कमेंट नहीं आए हैं। मैंने लास्ट टू लास्ट वीडियो में भी बोला था, अगर आप चाहते हैं दिल्ली में आके मिलना तो मुझे एटलीस्ट कमेंट बॉक्स पे कमेंट करिए, या फिर मैं एक फॉर्म वेबसाइट पे लगा दूंगा, उससे मुझे पता चल जाएगा कितने लोग इंटरेस्टेड है, उसके हिसाब से मैं कोई होटल बुक कराऊंगा, जिसमें हम लोग एक प्लान करेंगे मिलने का और पूरे दिन का हमारा एक शेड्यूल रहेगा और उसमें जो भी आपके डाउट है technical analysis से रिलेटेड वो भी मैं क्लियर करने वाला हूँ। तो बहुत अच्छा मीटअप रहेगा। लास्ट ईयर भी हमने ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को किया था, इस साल भी या फिर नेक्स्ट ईयर यानी कि जनवरी फरवरी में मैं प्लान कर रहा हूँ, होपफुली जनवरी में मैं कर दूंगा। तो यहाँ पे कहना चाहूँगा कंटेंट क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी, कोर्स की 70 से 80 परसेंट की एक्यूरेसी मैं दावा करता हूँ इसका कि अगर ये कोर्स करेंगे तो 70 से 80 परसेंट की एक्यूरेसी आ जाएगी। Technical Analysis क्यों जरूरी होता है दोस्तों, वो होता है डायरेक्शनल बेस्ड। डायरेक्शनल ट्रेडिंग जब आप करते हैं तो उसके लिए technical analysis बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। अगर आपको स्ट्रेटेजी बेस्ड काम करना है तो आप क्या कर सकते हो, ऑप्शन का कोर्स ले सकते हैं। इसमें 59 वीडियोस हैं और 20, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, 15 आवर्स का कोर्स है। 59 वीडियोस 15 आवर्स का कोर्स है और ये 10 आवर्स का कोर्स है। ये strategy, आप जैसे strategy बनाते हैं ना, जैसे कि मुझे ऑप्शन की strategy बनानी है तो बेसिकली ऑप्शन चेन समझना है, ग्रीक्स को समझना है, strategies समझना है, उसके पे ऑफ्स क्या होते हैं, वो आपको ये सीखने को मिलेगा। चाहे तो आप टेक्निकल और ऑप्शन का कॉम्बो भी ले सकते हैं जो कि सत्रह हज़ार का है। तो आप ये जो कोर्स परचेज करेंगे इसकी फीस बहुत कम है और कहना चाहूँगा इसमें आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा और मेरा पर्सनल सपोर्ट रहेगा। नीचे जो नंबर है वो मेरा नंबर है, दस साल से यूज़ कर रहा हूँ, कभी भी आप फ़ोन कर सकते हैं। साथ साथ कहना चाहूँगा दोस्तों, दो ब्रोकर के लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनमें भी अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन कराएंगे तो संडे का वेबिनार मैं आपको लाइफ टाइम के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।